एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज मैं इस चैनल पर लेकर आया हूं आपके लिए एक बहुत ही बहुत इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़रूरी है। और इस वीडियो को पूरा देखें जिससे आपको सही इन्फॉर्मेशन मिल पाए कि मैं इस Sample Paper में क्या बताने वाला हूं। ये इंग्लिश पेपर 1 का 2021 का सैम्पल है। तो इसमें मार्किंग स्कीम क्या रहेगी, कौन-कौन से क्वेश्चंस आएंगे, क्या सिलेबस कम हुआ है, इसकी पूरी जानकारी मिलेगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और आगे बढ़ने से पहले जिन लोगों ने चैनल को Subscribe नहीं किया है वो Subscribe कर लें, because अब हम आपके सिलेबस की तैयारी जो बची हुई है कंप्लीट करवाएंगे, जो भी इम्पोर्टेंट सेक्शंस हैं उनको कंप्लीट करवाएंगे। Okay, so let's start. Now see, this is the question 1, and question 1 includes essays, and there are 5 topics in essay. There are 5 questions. One com-, uh, picture composition is also included. So now see, this essay will be of 25 marks. 25 marks <clears throat> because notice and email will be excluded from this sample paper. इस बार ICSE ने नोटिस और ईमेल को हटा दिया है, ये सबसे बड़ी इन्फॉर्मेशन है। और इसीलिए नोटिस के जो 5 मार्क्स हैं वो एसे में दिए गए हैं, एंड जो ईमेल के 5 मार्क्स हैं वो आपको अनसीन पैसेज में मिलेंगे। तो लेटर वही रहेगा सेम, आपका 2 ऑप्शंस होंगे लेटर में, इसमें से एक आपको सॉल्व करना पड़ेगा। 10 मार्क्स मिलेंगे। Okay, A and B 2 letters हैं यहाँ पर। And question 3 unseen passage, and now look, unseen passage के 25 मार्क्स होंगे। पहले देखिए जो एसे था, अनसीन पैसेज था, 20-20 मार्क्स के आते थे। एसे 25 मार्क्स का हो गया because notice के 5 मार्क्स उसमें ऐड कर दिए, and unseen passage is of 25 marks because email के मार्क्स यहाँ पर ऐड हो गए हैं। देखिए इसको काउंट करते हैं, ठीक है। 3 मार्क्स फॉर वर्ड मीनिंग, 3 वर्ड्स होते हैं उनके मीनिंग देने हैं आपको।
Three and two five, two seven, two nine, two eleven, two thirteen and two fifteen, fifteen and eight twenty three, twenty three and two twenty five. तो ये अनसीन पैसेज आपका ट्वेंटी फाइव मार्क्स का हुआ। पहले ट्वेंटी का होता था because notice and email थे, अब नहीं है। Question four same as it is रहेगा जैसा होता था, जिसमें आपका फोर मार्क्स का करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब रहेगा। ये आपका correct form of verb fill करनी है इसमें। एंड बी, इसमें आपको अप्रोप्रिएट वर्ड्स फिल करने हैं, इट मीन्स प्रीपोजिशंस या कंजंक्शंस जो भी सूटेबल लगे। And section C, combination of sentences, joining the sentence without using and but और सो। इनकी सभी वीडियोस आपको मिल जाएंगी कॉम्बिनेशन ऑफ Sentences की, मेरे चैनल पे मिल जाएंगी। एंड ऐसी एक्सरसाइज भी मैंने सॉल्व करवाई हैं, वो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक को चेक करके देख सकते हैं। एंड ऊपर आई बटन दिया हुआ है, इसमें से भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। सो फोर मार्क्स इसके हो गए। एंड डी एट मार्क्स इसके रहेंगे एट Sentences के लिए, जिसमें आपको क्या करना पड़ता है, Sentences को ट्रांसफॉर्म करना पड़ता है। एंड इस ट्रांसफॉर्मेशन में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे as soon as, no sooner, hardly, removal of to, या फिर सेंटेंस को अफर्मेटिव से नेगेटिव बना देना। तो ये सभी टॉपिक्स भी मेरे पढ़ाए हुए हैं, एक्सप्लेन किए हुए हैं, वीडियो चैनल पर पड़ी हुई हैं, तो आप चैनल पे जाके सर्च करके देख सकते हैं। आपको कोई भी टॉपिक देखना हो मेरे चैनल से, कोई भी वीडियो देखनी हो, तो आप क्या करेंगे, टॉपिक का नाम लिखकर बाय Excellence English Classes लिख देंगे, तो आपको टॉपिक मेरे चैनल पे मिल जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है ये बताने के लिए कि आपके नोटिस और ईमेल एग्ज़ाम में नहीं आ रहे हैं, और नोटिस और ईमेल के जो मार्क्स हैं, फाइव मार्क्स आपको ऐसे में मिलेंगे एंड फाइव मार्क्स आपको अनसीन पैसेज में मिलेंगे। आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपको बहुत अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, शायद उनको भी ये बेनिफिट मिल पाए। Thanks for watching, have a wonderful day.